जब भी कोई कपल गर्वधारण की तयारी शुरू करता है तो आयरवेट के मुताबिक उनके आहार में और उनके शरीर में प्यॉरिफिकेशन होना चाहिए और ये पद्धती आज मैं आपको सिखाने वारी हूँ आप देख रहे हैं यूट्यूब सहली और आपको बहुत-बहुत स्वागत है यूट्यूब सहली चानल में आयरवेट के मुताबिक शुक्र विशूधन यानि कि जब भी कोई कपल करते हैं कि अब उन्हें संतान चाहिए तो एग और स्पॉम अच्छे क्वालिटी के बने शुक्र धातु शुद्ध हो तो बॉड़ी के अंदर प्रक्रिया है इसमें डाइट भी होती है कई सारे चीजने भी खाने के लिए दी जाती और कुछ लाइफस्टाइल ट्रिक्स भ में एक बार बहुत अमीजिंग रेमेडी है और बहुत ही एफेक्टिव आज हम सीखेंगे कि केस्टर ओयल से किस तरीके से शुक्र विशुधन यानि एग और वंको किस तरह से प्यॉरिफाई करते हैं और गर्धारन की प्रक्रिया को सरल बनाते हैं और बहुत अच्छी संत सकते हैं केस्टर ओयल का जो विधी मैं आपको बताने वाड़ी हूं यह ना केवल आपको घर्धारन के लिए तयार करते हैं बलकि घर्धारन से पहले फिजिकली मेंटली इमोशनली आपको प्रिपेर कर देता है प्युरिफाई कर देता है बहुत ही अमेजिंग है इसकी बह करता है एक बाहर से और एक अंदर से तो बहुत ज्यादा ध्यान देने की बात है कि केस्टर ओयल जब हम शरीर पे बाहर से यूज करते हैं वही केस्टर ओयल हम अंदर से यानि कि फूड के थ्रू उसको हम खा नहीं सकते ले नहीं सकते खाने वाला केस्टर ओयल अलग होता ह तो आप जब पे केस्टर ओयल पर्चिस करें, ध्यान रखें कि जो आपको कंज्यूम करना है, वो लेबल्ड हो कि ये खाने योगी है, और उसी को आप खाने में प्रियोग करें. केस्टर ओयल से फोर्टिलिटी मसाज करने से आपके प्रजनन अंग तैयार हो जाते हैं, गर्बधारन के लिए ब्लड फ्लो बहुत अच्छा होता है, ब्लड फ्लो होने से मसल टोन होती है, यूट्रिस लाइनिंग अच्छी होती है, और ओवर्रोल आपकी फोर्टिलिटी पुरानी बात है, जो मैं कई बार आपको बता चुकी है, बहुत सारे विवर्ड ने फॉलो किया, और उनकी ट्यूब ब्लोकेज के इशू, पीसी, ओडी के इशू, और बहुत सारे तरह तरह के इशू उसमें उन्हें कंसीव कर लिया, तो ये सब आप जानते होंगे, लेकि इसको पीरिट्स के बाद से ओगलेशन तक करना करें, आज की नई बात क्या है, आज की नई बात है कि कैस्टर ओयल से अपने बॉडी को डिटॉक्स कैसे करना है, प्रेगनेंट होने के लिए, हस्बिन वाइफ दोनों ही इसको कर सकते हैं, सो आईए तरीका समझते हैं, सबस इसकी पहली वाले नाइट को आपको इसको यूजब करना है, एक महीने में तीन से चार बार यूजब करना है, आपको क्या करता है? कोई भी फूड लेना है, जैसे की मिल्क और आपको दूद लेना बहुत आसल है, एक कप दूद के अंदर एक चमशी के नहीं कि पान्च एम में विरेचन पंच कर्म पद्धती कहा जाता है इसको लेने के बाद अगले दिन दो से चार बार आपको स्टूल आएगा पेट साफ होगा इससे जो पेट में जमा टॉक्सिन है जो इंटेस्टाइन में टॉक्सिन है वो सारे निकल जाएंगे और बॉडी हमारी क्लीन होगी औ आपका इनरजी लेवल बूस्ट होगा इनफर्टिलिटी के सारे इस्यूज में पी सी ओडी में ओविरियन सिस्ट में यूट्रस लेटेड इस्यूज में कॉंस्टिपेशन में हर प्रॉब्लम में आप इस विरेचन पतिती को फॉलो कर सकते हैं अप सारी तरह से फिट हैं ल तोरान आपका खाना थोड़ा साधा हो जैसे दलिया खिचरी उसमें सबजीया एड़ कर सकते हैं ओलिव ओल से आप फलका सा उसमें तड़का लगा सकते हैं लेकिन बहुत जादा हैवी फूड इस तोरान आप कंज्यूम ना करें हेल्दी फूड कंज्यूम करें हावी पूरा लाव ले पाएंगे और यह तरीका इतना असान है कि आप फॉलो कर सकते हैं इसको लेकिन एक थोड़ी सी चोटी से साफधानी आपको बता दें कुछ लोगों के साथ ऐसा भी हो सकता है कि उनको डायरिया हो जाए उनको बहुत जादा स्टूल होने लग जाए तब ऐ बनाना ले सकते हैं और इस तरह कैस्टरोयल को आप दो तरीके से इस्तबाल करके अपनी फॉर्टिलेटी बढ़ा सकते हैं प्रेजनेंसी प्लानिंग बहुत आसान हो सकती है और यह एक बढ़ा ही अच्छा आयरवेदिक तरीका है उमेद करती है वीडियो अच्छा लागा ह कर दें आप सभी स्वस्त रहें मुश्कुराते रहें आपना ख्याल रखें बाबाए